Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको कॉन्सेप्ट समझाने वाला हूं मैं गैप के बारे में। तो stock market में जब gaps आते हैं तो क्या होता है, क्यों होता है, Gap Up क्या होता है, Gap down क्या होता है, इसको trading strategies कैसे आप इसमें यूज़ कर सकते हो, क्या करना चाहिए Gap Up खुलने के बाद, Gap down खुलने के बाद क्या करना चाहिए, और एक प्रैक्टिकल तरीके से आपको पूरा बैक टेस्टिंग करके मैं बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक देखना। इस टाइप से प्रैक्टिकल चीज़ें आपको कोई नहीं बताएगा कि क्या करना होता है आखिर में, ये सब मतलब चल क्या रहा है। ओके, तो मैं आपको बिल्कुल बेसिक से, ज़्यादा वीडियो बड़ा नहीं करूंगा, बट पूरा कॉन्सेप्ट समझा दूंगा, तो आप एंड तक देख लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि गैप क्यों आते हैं। तो इस टाइप से जब market जा रहा होता है, सबसे पहले तो आप ये बात समझ लीजिए कि stock market एक बुल्स और बियर्स का गेम है। ओके, बुल्स मतलब जो जिनको market को ऊपर बढ़ाना है, और बियर्स मतलब जिनको market को नीचे गिराना है। इन दोनों के बीच में ये फाइट चलती रहती है। तो आपको market को इसी नज़रिए से देखना है। जब भी आप चार्ट देखोगे तो आपको ये माइंड माइंड में रखना है आपको ये बात कि बियर्स market को नीचे गिराना चाहते हैं, बुल्स market को ऊपर बढ़ाना चाहते हैं, और कौन ज़्यादा स्ट्रांग है ये आपको चार्ट्स पर देख के पता चलेगा। तो अब होता क्या है, जब market आज एक बुलिश ट्रेंड में होता है तो एंड में बहुत सारा वॉल्यूम आता है, ये एक फर्स्ट रीज़न हो गया। और जो प्री ओपन market session होता है वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज़ मतलब ट्रेड होती है प्री ओपन में, जिसको हम लोग नहीं ट्रेड कर सकते, बट बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स वगैरह उनको ये परमिशन होती है कि वो लोग प्री ओपन market में भी ट्रेड कर सके और बड़ी क्वांटिटी का लेन देन वहाँ पे होता है। तो अब होता क्या है, या फिर कोई न्यूज़ भी अफेक्ट कर सकती है। तो अगर कोई गुड न्यूज़ है या बहुत बुलिश डे रहा है आज, बहुत ज़्यादा वॉल्यूम आया है बायर्स का, तो कल एक Gap Up खुलने की ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है। ओके, तो बेसिक आपको पता होगा कि Gap Up Gap down क्या होता है। अगर market चल रहा है बहुत ज़्यादा क्लोजिंग प्राइस से ऊपर अगर market खुलता है तो वो होता है गैप, Gap Up, और क्लोजिंग प्राइस से market नीचे खुलता है तो वो होता है Gap down. तो अब मैं आपको बताता हूँ कि होता क्या है एक्चुअली में। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब। तो जब भी market इस तरह से ऊपर जा रहा है, ओके, यहाँ पर आपने बाय किया था, आपने यहाँ पर समझो बाय किया था, किसी ने बीटीएसटी के लिए एंड में बाय कर लिया होगा, और कल market बहुत बड़ा Gap Up खुल गया, तो आप क्या करोगे? एक बायर के नज़रिए से आप क्या करोगे ये मेरे को बता दो आप। ओके, तो आई होप आपने मन में सोच लिया होगा कि क्या आप करोगे। तो जब भी बाइंग मोमेंटम होता है, आपने भी यहाँ पर बाय किया है लेकिन आपको और प्रॉफिट चाहिए और कल market और ज़्यादा Gap Up खुल गया तो आपके पोर्टफोलियो में, आपके एम टू एम में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दिखा रहा होगा। ओके, सौ रुपये में आपने अगर कोई चीज़ बाय की है, वो कल Gap Up खुल के 150 पर ओपन हो जाता है, तो आप क्या, कोई भी रिटेलर या कोई भी ट्रेडर अपना प्रॉफिट बुक करेगा। सिंपल बात है, गैप अगर market ऑलरेडी ऊपर जा रहा है, आपने खुद ने बाय कर रखा है, आप खुद को उस जगह पर रख के देखना कि Gap Up खुला है, कल अगर मैंने बाय किया होता तो मैं क्या करता, कल अगर मैंने सेल किया होता तो मैं क्या करता, इससे आपको पूरा आइडिया आ जाएगा। तो सिंपल सी बात है, कल अगर आपने बाय किया होता, market ऑलरेडी बुलिश है तो आप profit booking करते। तो वही होगा यहाँ, यहाँ पर भी, अगर आपने बाय किया है, market Gap Up खुल गया तो यहाँ पर आएगी profit booking इस टाइप से, और ये गैप जो है मोस्ट लाइकली फिल हो जाएगी। ओके, तो सिंपल एक तो फंडा आपको समझ गया, अगर market ऊपर जा रहा है, अगर market ऊपर जा रहा है, ऊपर Gap Up खुलता है तो profit booking आने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। ओके, ये मैं आपको पूरी तरह से बैक टेस्टिंग करके बता दूंगा, तो वीडियो को एंड तक देख लेना। ये हो गया फर्स्ट केस। अब अगर आपने Gap Up, अ, मतलब market बुलिश है और market खुल जाता है Gap down, तो आप क्या करोगे? सिंपल सी बात है, अगर market ऑलरेडी बुलिश है लेकिन market Gap down खुलता है तो जितने लोग यहाँ पर बाय करके ट्रैप हो गए होंगे उनको जो भी आप उन्होंने बाय किया है क्वांटिटी वो सेल करनी पड़ेगी। तो पहले ही Gap down, ऊपर से और सेलिंग प्रेशर, तो ज़्यादा चांसेस है कि अगर बुलिश ट्रेंड में Gap down खुल जाता है तो और एक सेलिंग प्रेशर आ सकता है। ये भी आपको समझ गया। आपको बस देखना है प्रीवियस डे market ने क्या किया था। प्रीवियस डे अगर बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग मोमेंटम हुआ था तो बहुत सारे लोग बाय करेंगे, फ्यूचर्स, अ, बाय करके जाएंगे या कोई कॉल ले लेगा या कोई कैश market में ले लेगा। तो अभी हम general gap, gap up gap down के बारे में बात कर रहे हैं। तो फर्स्ट केस मैंने आपको बता दिया, गैप, अ, market ऑलरेडी ऊपर और फिर Gap down. अब सेकंड केस में आपको बता रहा हूँ कि market ऑलरेडी ऊपर लेकिन Gap down खुल गया। तो Gap down में क्या होगा, यहाँ पर अगर market ऊपर जा रहा है और, अ, नीचे अचानक Gap down खुल गया तो, तो जाहिर सी बात है अगर किसी ने बाय किया होगा तो उसको लॉस हो रहा होगा तो वो जल्दी से इसको स्क्वायर ऑफ करेगा। ओके, तो बायर अब बन जाएगा सेलर, तो इसके चांसेस ज़्यादा है कि Gap down खुल के और एक बार तुरंत, अ, इसमें ये आ जाएगा, डाउनफॉल आ जाएगा या नीचे जाने के चांसेस बढ़ जाएंगे। ये था आपका फर्स्ट केस, इसमें भी नीचे आएगा। और ये था आपका सेकंड केस। ओके, इसमें क्यों आएगा, क्योंकि लोग profit booking करेंगे और ये तो ऑलरेडी लॉस हो रहा है तो ज़्यादा पैनिक फॉल आ सकता है। ओके, अब थर्ड केस में मैं आपको बताता हूँ कि market ऑलरेडी चल रहा है डाउनफॉल में। ओके, market जा रहा है नीचे और फिर अचानक Gap Up खुल गया। Gap Up खुल गया तो क्या होगा, market अगर नीचे जा रहा है और Gap Up खुल गया तो क्या होगा, आप एक सेलर की तरह सोच के रखिए। प्रीवियस डे पे अगर बहुत सारा सेलिंग आ रहा है, सेलिंग का प्रेशर है ऑलरेडी, बहुत सारे रिटेलर्स ने फ्यूचर शॉर्ट करके होल्डिंग में डाला होगा, किसी ने पुट बाय किया होगा, किसी ने कॉल सेल किया होगा, उन सभी लोगों को लॉस हो रहा होगा। और जब भी market नीचे जाए, मतलब नीचे जा रहा था कल तो, लेकिन आज अचानक एक बहुत बड़ा Gap Up हो गया, तो वो लोग क्या करेंगे, सेलर्स बन जाएंगे बायर्स, वो अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ करेंगे, प्लस न्यू बायर्स आएंगे, तो इसीलिए market और ऊपर शूट अप हो जाएगा। ये बेसिक ये थर्ड केस हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ फोर्थ केस। I hope आपको ये तीनों केस समझ गए होंगे। आपको बुल्स वर्सेस बियर्स की लड़ाई इसको देखना है, आपको क्या होता है ये समझना है। ओके, बायर्स और सेलर्स के पर्सपेक्टिव से आपको हर चीज़ market में देखनी है, बाकी तो एनालिसिस वगैरह करना ही चाहिए आपको, बट एक बेसिक साइकोलॉजी किस तरह से होती है Gap Up Gap down के पीछे, ये मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके, तो अब और एक केस मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए, अगर market चल रहा है गैप नीचे जा रहा है और नीचे जाने के टाइम पे बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे सेल भी किया होगा, होल्डिंग में भी डाला होगा, उनको और ज़्यादा प्रॉफिट होगा अगर Gap down खुल गया तो। ये है फोर्थ केस। <clears throat> अगर market नीचे जा रहा है ऑलरेडी, फिर से Gap Up खुल, Gap down खुल गया, तो क्या करेंगे वो लोग, सेलर्स को अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा होगा, वो लोग रिस्क नहीं लेना चाहेंगे, वो लोग पाँच मिनट देखेंगे, अगर market और नीचे जा रहा है तो होल्ड करेंगे, नहीं तो अगर ऊपर आने लगा तो सभी लोग profit booking करेंगे। सभी लोग profit booking करने की वजह से फिर से market ऊपर आ जाएगा, ये गैप फिल कर देगा। तो गैप फिल का कॉन्सेप्ट क्या होता है, I hope आपको ये चार सिनेरियो केसेस पता चल गए। फ्लैट खुलता है तो price action जो भी आपने एनालिसिस किया होगा, आपकी लेवल होगी, उस, उस हिसाब से आपको ट्रेड करना है। तो ये हो गया बेसिक चार, चार कॉन्सेप्ट हो गए। अब इसमें और डिटेल में हम जाएंगे कि गैप बनने के बाद होता क्या है अगर गैप पर वो प्राइस आती है तो। ओके, ये देखिए, ये मैं आपको थोड़ा सा एक एग्जांपल दे देता हूँ। market अप ट्रेंड में चल रहा था, ये 15 मिनट का चार्ट है। अप ट्रेंड में चलने की वजह से मतलब चल रहा था और फिर अचानक एक दिन Gap Up खुल गया। Gap Up खुलने के बाद ये देखिए profit booking आ गई, इतनी बड़ी profit booking, क्योंकि यहाँ पे जिसने बाय किया होगा, ये देखिए इतने दिन से बाय कर रखा होगा और अचानक एक दिन Gap Up खुल गया, तो उसको तो प्रॉफिट जो उसने 2-3 दिन में एक्सपेक्ट किया होगा उसको वो आज ही मिल गया Gap Up खुलने की वजह से, तो वो profit booking कर देगा। तो इस टाइप से ये सब काम करता है। तो I hope आपने ये सब देख लिया। अब गैप किस तरह से काम करती है ये मैं आपको बता देता हूँ। ओके, तो अगर आप market अप ट्रेंड में चल रहा है और अगर यहाँ पर Gap Up खुल गया तो यहाँ पे थोड़ी बहुत profit booking आएगी, लेकिन अगर ये इस लेवल को सस्टेन कर गया और ये गैप फिल पेंडिंग हो गया, गैप फिलिंग पेंडिंग हो गया, तो क्या होता है ये मैं आपको बताता हूँ। Gap will act as a support and resistance. Okay, ये एक बेसिक नॉलेज है। गैप फिल अगर सेम डे पर नहीं हो पाई और बहुत दिनों बाद उस गैप पर अगर market आता है तो वो गैप बन जाएगी एक सपोर्ट, और अगर नीचे से आ रहा है वो तो वो हो जाएगा रेजिस्टेंस। ओके, इसके भी एग्जांपल्स हम देखेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर एक एग्जांपल दिख रहा है, ये देखिए ये यहाँ पर एक Gap Up खुला था और gap acts as a support. ये देखिए ये Gap Up तो हुआ और इसने गैप फिल भी किया, लेकिन क्या किया, सपोर्ट ले लिया इसने गैप पर। गैप पर हमेशा सपोर्ट ही मिलेगा आपको या रेजिस्टेंस मिलेगा। ओके, ये अभी इसने क्या हुआ था, यहाँ पर market क्लोज हुआ था, ये देखिए यहाँ पर market क्लोज हुआ था और फिर खुल गया Gap Up. Gap Up खुल के वो मतलब स्लाइटली Gap Up था, लेकिन गैप तो क्रिएट हो गई, तो Gap Up बन जाएगा सपोर्ट। ओके, इस तरह से ये काम करता है। गैप रेजिस्टेंस भी बन सकता है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए क्लियरली यहाँ पर एग्जाम्पल आपके सामने ही मिल रहे हैं। ये देखिए ये एक गैप थी, ये देखिए यहाँ पर market ऊपर क्लोज हुआ था, ये देखिए यहाँ पर market क्लोज हुआ और यहाँ से डायरेक्टली खुल गया Gap down. अब market है ऊपर, ऊपर जा रहा है और market नीचे खुल गया। मैंने आपको क्या सिनेरियो बताया था, अगर आपने यहाँ पर बाइंग की होगी तो आपको होगा लॉस, तो लॉस में आप और सेल करोगे तो ये देखिए सेलिंग प्रेशर आ गया, फिर ऊपर जाने की कोशिश किया सेल, और फिर जब ये गैप के पास आया तो ये देखिए इस लेवल से ये वापस से रिजेक्शन मिला इसको। रिजेक्शन मिलने के बाद वो एक बार में इसको तोड़ नहीं पाया, इसको खुलना पड़ा Gap Up. नेक्स्ट डे ये फिर से Gap Up खुला, लेकिन फर्स्ट टाइम इसको रिजेक्शन आया। तो क्या हो रहा है यहाँ पे, gap acting as a resistance. Okay, ये कुछ बेसिक पॉइंट्स है, आपको बहुत काम आएँगे, Psychological Points है ये। ओके, ये देखिए और एक यहाँ पर एक एग्जांपल मिल गया, ये है गैप। ओके, ये देखिए ये आप अगर देख मतलब जूम कर देता हूँ मैं इसको थोड़ा सा, ये देखिए यहाँ पर क्लोज हुआ था और ओपन हुआ यहाँ पर, तो ओपन होते ही इसने एक लो लगाया था और वही बाद में गैप सपोर्ट की तरह काम किया कर रही है। ये यहाँ पे देख सकते हो आप क्लियरली, यहाँ से market आया है यहाँ पर और फिर से ये ऊपर की तरफ चला गया। तो I hope आपको ये basic points gap up gap down के बारे में समझ आ, आ गए होंगे। मैं एक बार कंक्लूड कर देता हूँ। गैप अगर यहाँ पर बनती है इस तरह से तो वो सपोर्ट की तरह काम करेगा। गैप अगर यहाँ पर नीचे के साइड बनती है तो वो एक्ट करेगा रेजिस्टेंस। अगर गैप बनी है और ऊपर से market आ रहा है तो वो हो जाएगा सपोर्ट, अगर गैप बनी है और नीचे से market आ रहा है तो वो हो जाएगा रेजिस्टेंस। तो gap acts as a support and resistance. आपको market को बुल्स वर्सेस बियर्स के नज़रिए से देखना है, आपको एक बड़े प्लेयर के नज़रिए से देखना है, आपको एक रिटेलर के व्यू से नहीं देखना है market को। वो लोग कभी भी हमेशा gaps वगैरह को ट्रेड करते हैं, gaps उनको पता होता है, Psychological पॉइंट है कि अगर Gap Up खुल रहा है तो लोग क्या करेंगे, जनरल पब्लिक क्या करेगी, Gap down खुल रहा है तो क्या करेगी। इस बात का फ़ायदा उठा के वो लोग इस टाइप के बड़े मोमेंटम प्लान करते हैं। ओके, ये देखिए यहाँ पर ये इतना बड़ा गैप मतलब अप ट्रेंड चल रहा था market में, ये देखिए ये ऊपर जा रहा था, अचानक एक दिन क्या हो गया, बहुत बड़ा Gap Up खुल गया। ये देखिए यहाँ पे Gap Up खुला, तो अब उनको पता है बड़े प्लेयर्स को कि यहाँ पे profit booking आएगी, तो profit booking तो आएगी ही, लेकिन उन्होंने फिर फ्रेश सेलर्स भी आ गए यहाँ पे, उन्होंने उनकी हैवी क्वांटिटी अनलोड करके इतना बड़ा सेलिंग प्रेशर यहाँ पर ला लिया। तो ये आपको समझना होगा, इस टाइप की साइकोलॉजी चलती है market में। एनालिसिस तो हर कोई कर लेगा, लेकिन आपको ये सब Psychological Points ध्यान में रखने होते हैं। तो that's it for today's video guys. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब कर लेना। मेरे चैनल पे और भी डिटेल्ड में सभी प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट्स के ऊपर वीडियो बनी है। बुकिश नॉलेज पे मैं काम नहीं करता, जो market में प्रैक्टिकल चलता है वही आपको बताता हूँ। आप खुद देख लीजिए, strategies है मेरे पास बहुत अच्छी अच्छी जो मैंने अपलोड कर रखी है फ्री ऑफ कॉस्ट में, तो आप सभी को देख लेना। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए आपके जो भी फ्रेंड्स हैं जो Trading करना चाहते हैं। अगर मेरे चैनल के आप सभी वीडियोस देख लोगे तो आपका छः महीने का काम एक महीने में हो जाएगा, ये गारंटी मैं आपको देता हूँ। क्योंकि इतना मैंने डिटेल में प्रैक्टिकल चीज़ों पर वीडियो बनाई, तो आप जो मिस्टेक्स करने वाले रहेंगे छः महीने में, तो वो आपकी एक महीने में आप उससे सीख जाओगे और वो रिपीट नहीं करोगे। तो आपको learning में बहुत ही बेनिफिशियल, बेनिफिट होगा इसका, तो ये बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा आपके लिए। So that's it for today's video guys. Video ज़्यादा बड़ी नहीं करनी चाहिए, इसलिए मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ। Thank you so much for watching this video and will see you in the next video. Thank you.